च्छतरपूर की नरसी हधाँ में आज देतर श्रीमत भागवत कथा में आज बागी शुर्धाम की पिठादीश्वर पंडित दिरेंद्र कृष्ण शास्त्री पहुंचे जहां कथा व्यास महंता सुदर्शन शरण जी महराज ने पंडित दिरेंद्र कृष्ण शास्त्री का बुद्पूर्वा स्वागत किया ऐसा अउसर पर पिठादेश्वर्थि रंद्र कृष्ण शास्त्री ने कथा कि आयोजन करता पंडित कमलेश चोबी की सरहाना करते हुए कहा कि ऐसे कम लोगी होते हैं जो अपना और अपने समुचे शेत्र का नाम रोशन करते हैं उन्होंने कथा वाचक मेहंद सुदर्शन नर्शरन जी महराज के सरहाना करते हुए कहा कि छतरपुर के नर्सिया धाम में श्रीमत भागवत कथा का वाचन भी सुदर्शन शरन महराज जी के श्रीमुक से चल रहा है जो कि हमारे लिए सोभागी की बात है महीं उन्होंने कहा कि जागरन पध्यात्रा बागे शुर्धाम से निकाला जाना है जो कि नवंबर माहा में 21 तारिक को और श्रधाम के लिए प्रस्थान करेगे इस यात्रा के माध्यम से हिंदूों को जगाने का काम किया जाएगा हम आपको उतादे की नर्सिया धाम में 23 से सब्त दिवसिया श् संख्य पार्थिव श्रीमत भागवत कथा में बड़ी संख्या में श्रधालू मौजोद रहे सब्त दिवसिया श्रीमत भागवत कथा और 108 स्टोत तरसत पार्थिव सिब्ली निदमार का साथ दिन तक अनवरती कारिक्यम चलेगा आठ में दिन विसाल भंडारा और पुणा होती का कारिक्यम रहा जाएगा और इसमें आज वो जिसी बागे स्टोत पीठाती स्टोत की महराज इसकता के मद्यपदारे और इन्होंने अपने हिंदित को जगाने के लिए एक विसाल पैदल यात्रा का भी आउगाहन किया है इसे हिंदु धर्म को जातिकाद बातिका समावेश करने के लिए यात्रा निकाली के लिए उन्होंने हम समाजबाशियों को संदेश दिया है और इस शतरपुर के मद्य स्रीमत भागवत कथा जन आधार के साथ में सभी लोग आ रहे हैं और सब लोग इसमें संबलेते हैं सब के जन सयोग से और हमारे स्रीम गड़ावाले 24 महराज मुख जमान और पून रूप से भरपूर सयोग अपना प्रदान कर रहे हैं इस बार भागवत कथा के मद्य में biscuit हैं जो की 108 ब्रामनों दबारा एक एक ब्रामनों दबारा एक एक भागवत का मूल पारारण किया जा रहा है एक एक एजबान को एक एक ब्रामर दिये गए हैं जिनको भागवत पार जो समर्थ नहीं है कि पूरा भागवत करा सकें एक छोटे रूप में भागवत का परायन मतलब भागवत का स्रवन करना और पाट कराना दोनों बराबर का फल प्राप्त होता है इसलिए ये नियम रखा कि एस्टोत्तर सर रखा जाए जो भागवत नहीं करा सकते हैं तो इस बहाने उनका भागवत का फ्रून फल प्राप्त हो जाएगा इसलिए एस्टोत्तर के रूप में इस बार विशेश रूप से रखा गया है चतरपोर से भरत यादों की एरपोर्ट